So hello everyone, this is Deepak Joshi और आज हम देखने वाले हैं GFG का एक और POTD, that is BST maximum difference। ठीक है, एक अच्छा सवाल, ठीक है, BST के ऊपर। BST जिन्हें नहीं पता है उन्हें आ, मैं बता देता हूँ कि BST क्या होता है कि इस तरह का BINARY tree होता है जिसमें लेफ्ट साइड में प्रेजेंट नोड्स सारी प्रेजेंट नोड की आ, से छोटी होती हैं, ठीक है, और राइट साइड में जितनी भी नोड्स हैं वो प्रेजेंट नोड से बड़ी होती हैं। बस BST का यही काम होता है। किस लिए होता है? ताकि सर्चिंग आसान हो जाए, इसलिए बाइनरी सर्च ट्री बनाया जाता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन स्टेटमेंट में हमें ये कहा गया है, थोड़ी क्वेश्चन स्टेटमेंट भी आ, समझ में ना आई हो शायद कईयों को, तो क्वेश्चन स्टेटमेंट भी समझेंगे हम एक बार। क्वेश्चन स्टेटमेंट में हमसे कहा गया है कि you must find the maximum difference between the sum of the node sum of node data from root to target. हमें एक टारगेट दिया होगा, जैसे in this case it is 20, तो हमें पता लगाना है कि 25 से 20 जाते हुए जितनी भी नोड्स आई 20 टारगेट को छोड़कर उन सबका सम, तो इस केस में तो केवल 25 है, और फिर उस टारगेट नोड से लीफ नोड तक जाते समय जितनी भी नोड्स आई उस उन उसका सम, तो इनिशियल रूट नोड से टारगेट का सम और टारगेट से लीफ का सम, इन दोनों के सम का मैक्सिमम डिफरेंस हमें निकालना है कि क्या होगा। जैसे इस केस में देखो 25 से 20 जाते हुए it will be sum only is 25, क्यों? क्योंकि 20 को इंक्लूड नहीं करना है। वहीं 20 से हम दो लीफ नोड्स पर जा सकते हैं, दैट इज 15 एंड 22। तो मैं क्या करूंगा, 25 माइनस 15 और 25 माइनस 22 करके चेक कर लूंगा, ठीक है। तो सम निकालना है हमें। ये थोड़ा बड़ा ट्री नहीं था, अगर बड़ा ट्री होता तो मैं 25 से किसी और पे जाता, फिर 20 पे जाता, तो 25 प्लस किसी और का सम और फिर 20 से मान लो तीन स्टेप्स लगते मुझे लीफ नोड तक जाते समय, तो तीनों नोड्स को मैं ऐड करते हुए जाता। तो इस तरीके से मेरे को करना है, ठीक है। <clears throat> तो देखो कैसे करेंगे हम इस चीज़ को। थोड़ा आ, आसान क्वेश्चन है, ऐसा नहीं है कि बहुत टफ क्वेश्चन है, हम इसे कर लेंगे इजीली। देखो समझो, सबसे पहले हमें क्या करना है, एक हम यहाँ पे करंट सम बना लेते हैं, that is sum is equals to zero, जो हमारा सम स्टोर करेगा। इसके बाद मैं क्या करूँगा, एक नोड स्टार करंट नाम का वेरिएबल बना लेते हैं जो, जो इनिशियली रूट पर इनिशियलाइज्ड होगा, और मैं तब तक चेक करूंगा, मैं कहूँगा while current is not equal to null, तब तक चलो, ठीक है, क्योंकि टारगेट तो कहीं भी मिल सकता है, तो हम टारगेट को ढूंढ रहे हैं अभी। तो हम सिंपली चेक करेंगे कि इफ जो करंट का डेटा है हमारा, ठीक है, क्या वो बराबर है हमारे टारगेट के। तो अगर ऐसा हो जाता है तो हमें सिंपली क्या करना है, ब्रेक करना है, ठीक है, आई एम सॉरी, हमें सिंपली ब्रेक करना है, ओके। लेकिन अगर क्या होता है, जो करंट का डेटा है वो हमारा अभी छोटा है टारगेट से। अगर ऐसा होता है तो हमें राइट साइड को शिफ्ट करना पड़ेगा, क्योंकि अभी करंट का डेटा क्या है टारगेट से छोटा, तो हमें पता है राइट साइड में हमें बड़े मिलते हैं। तो मैं कहूँगा current is equals to current का नेक्स्ट, ठीक है, current is equals to current का नेक्स्ट, ये हमें करना है। लेकिन साथ में हमें एक चीज़ और करनी है, हमें क्या करना है, हमें सम में भी तो ऐड करना है ताकि हमें ट्रैक मिले, तो करंट का डेटा मैं प्लस करते हुए चलूँगा, ठीक है, ये है। और सिंपली अगर छोटा होगा करंट का data is greater than target होगा, तो यही सेम चीज़ हम करेंगे। यहाँ पे नेक्स्ट नहीं आएगा, यहाँ पे राइट आना था, सॉरी, करंट का राइट, ठीक है, करंट के राइट में चले जाना, क्योंकि अभी टारगेट बड़ा है हमारे करंट डेटा से, और इस केस में टारगेट छोटा हो जाएगा तो मैं कहूँगा कि भाई लेफ्ट में जाओ, बस ये केस तब तक चलेगा। लेकिन अब एक बात ध्यान रखने वाली ये है कि मान लो हमें टारगेट मिला, लेकिन वो हमें किसी लीफ नोड पर ही मिला। फॉर एग्जाम्पल इस केस में हमें टारगेट ट्वेंटी ना देकर फिफ्टीन देता तो हमें फिफ्टीन पर मिलता, तो हमें यहाँ पे मैनेज करना पड़ेगा कि वाइल लूप से बाहर आकर मैं चेक कर लूँगा कि क्या मेरे जो करंट है वो करेंटली अभी नल तो नहीं है। अगर ऐसा है भाई तो सिंपली रिटर्न कर दो माइनस, नॉट माइनस वन, क्योंकि हमें अगर हाँ नल है, मतलब मान लो करंट नल है कि हमें मिला ही नहीं, सॉरी मैंने गलत समझा दिया आपको, मान लो कि टारगेट है ही नहीं, इस केस में अगर टारगेट 17 होता मान लो, तो 17 इस पूरे ट्री में नहीं है तो हमें टारगेट मिलेगा नहीं, करंट पूरा ट्रेस कर लेगा और उसे नहीं मिलेगा कहीं पे। तो यहाँ पे हम रिटर्न करेंगे, अगर करंट फिर करंट नल ही बचेगा क्योंकि लास्ट में आ गया तो हम माइनस वन रिटर्न करेंगे, हमें कहा गया है यहाँ पे, ठीक है। तो ये एक चीज़ है, ओके, यहाँ तक समझ में आया। अब दूसरा केस कि जब नल नहीं होगा तो उस केस को थोड़ा समझना हमें समझदारी से है। देखो जब नल नहीं होगा तो उस केस में हो सकता है कि क्या हो, उस वो एक लीफ नोड हो टारगेट, हो सकता है कि वो एक लीफ नोड हो, तो हम सिंपली क्या चेक कर लेंगे कि जो हमारा करंट है उसका जो नेक्स्ट है क्या वो नल है, है ना, या तो वो नल हो आ, साथ में ही उसकी नेक्स्ट से मेरा मतलब है राइट, ठीक है, जो उसका राइट है वो नल है एंड साथ में ही करंट का जो लेफ्ट है वो भी क्या है, नल। अगर ऐसा होता है तो मतलब कि अब लीफ नोड तक तो हम जा ही नहीं सकते क्योंकि करंट खुद एक लीफ नोड है, तो हम कहेंगे कि सिंपली जो डिफरेंस होगा वही जो सम होगा वही मैक्सिमम डिफरेंस हो जाएगा। तो आई होप यहाँ तक समझ में आया है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, हम्म, एक हम ना वेरिएबल बनाएंगे रिजल्ट नाम का, क्यों अभी समझाऊंगा। देखो यहाँ पे मैं चेक कर रहा हूँ कि अगर जो करंट है, ठीक है, उसका नेक्स्ट जो करंट का लेफ्ट है, ठीक है, वो एग्जिस्ट करता है, मतलब वो नल नहीं है, नॉट नल है, नॉट इक्वल्स टू नल है। तो ऐसा अगर होगा तो मेरे को एक फंक्शन लिखना पड़ेगा जो मेरे को क्या करेगा, इस करंट के नेक्स्ट से ही मेरे को लीफ नोड तक का डेटा ला के देगा लेफ्ट साइड में।
मैं नेक्स्ट क्यों लिख रहा हूँ बार बार, ठीक है, लेफ्ट की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे। और सिमिलरली मेरे को यहाँ पे एक करंट का राइट के लिए भी चेक करना पड़ेगा कि अगर करंट का राइट नॉट नल है तो यहाँ पे भी मुझे क्या ला के दो, एक वैल्यू ला के दो सब सम की, हाँ ठीक है। और उसके बाद मैं क्या करूँगा, रिटर्न कर दूंगा। मैं रिटर्न किसको करूँगा, मैं रिजल्ट में ही वो सम स्टोर करूँगा, तो मैं रिजल्ट को ही रिटर्न कर दूंगा, ठीक है। लेकिन अब वो फंक्शन कैसा दिखेगा, तो देखो उस फंक्शन को बनाते हैं, ईजी पीजी लेमन स्क्वीजी। यहाँ पे हम प्राइवेट में बनाएंगे, ठीक है, बिल्कुल कोने में। देन हम उसका नाम रखते हैं, वॉइड टाइप का होगा, कुछ रिटर्न नहीं करेगा, हम सारा कॉल बाय रेफरेंस से खेल लेंगे, ठीक है। सॉल्व नाम का, उसमें हम क्या करते हैं, नोड स्टार, ऑफकोर्स हमें करंट तो चाहिए ही होगा, हमें सम भी चाहिए होगा जो अभी हम सम बना रहे हैं, लेकिन हमें एक और चीज़ चाहिए होगी, वो रिजल्ट, जिसको हम कॉल बाय रेफरेंस से लेंगे, ठीक है। रिजल्ट क्या होगा, पाथ सम, रिजल्ट कह लो उसे या फिर पाथ सम कह लो, ठीक है। साथ में ही मुझे क्या चाहिए होगा, अम, इतनी चीज़ तो हमें मिल गई है, साथ में ही हम्म, और कोई चीज़ की तो आवश्यकता मुझे नज़र आ नहीं रही है कि मुझे किसी और चीज़ की ज़रूरत पड़े यहाँ पे। सम, पाथ सम, ठीक है, नहीं पाथ सम एक अगर अलग चीज़ है, पाथ सम तो हमें प्लस करने के लिए चाहिए होगा, तो हम एक रिजल्ट उसको ही ले लेते हैं, ठीक है। ये रिजल्ट हम यहाँ पे ले लेंगे, <clears throat> पाथ सम को भी ऐसे रखो, ओके। देखो रिजल्ट हमारा नॉर्मल है जिसमें हम रिजल्ट नीचे स्टोर करेंगे मैक्सिमम डिफरेंस को। पाथ सम में हम क्या स्टोर कर रहे होंगे, पाथ सम में हम अभी का करंट सम स्टोर कर रहे होंगे, और सम तो हमारा है ही जो अभी तक का ऊपर से सम आया है, ठीक है। अब देखो कैसे काम करेंगे। सबसे पहले हम वही चेक करेंगे कि क्या अगर हमारा करंट नल है बेस केस तो तो यार रिटर्न ही कर जाओ, ठीक है। ये अगर केस होता है तो हम रिटर्न करेंगे। और वहीं अगर क्या हो जाए हमारा कि करंट का जो लेफ्ट है वो नल हो जाए, ठीक है, एंड करंट का राइट क्या हो जाए, नल हो जाए, ठीक है, मतलब ये एक लीफ नोड बन चुका है। तो जब हमारा करंट का लेफ्ट भी ज़ीरो हो जाएगा और करंट का राइट भी ज़ीरो हो जाएगा, तो बेसिकली हम तब क्या कर रहे होंगे, तब हम, हमें पता होगा कि हम, हमारा जो करंट है वो अभी एक्चुअली कहाँ पर है, लीफ नोड पर रखा हुआ है, ठीक है। तो हम यहाँ पर सिंपली क्या करेंगे, हम कहेंगे कि अब वो टाइम आ चुका है जब मैं रिजल्ट को चेक करूंगा कि मेरा मैक्सिमम डिफरेंस आ रहा है या नहीं। तो मैं सिंपली चेक करूंगा कि मैक्सिमम डिफरेंस रिजल्ट कॉमा जो रिजल्ट में पहले से वैल्यू है वो हम यहाँ पे कुछ भी रख सकते हैं। मैंने जो रिजल्ट जीरो से इनिशियलाइज किया है, let it be int max, ठीक है, ताकि सॉरी इंट मिन, ठीक है, अम, ताकि मैक्सिमम डिफरेंस हमें मिले, ठीक है। और साथ ही में रिजल्ट माइनस, अब यहाँ पर हम जो दूसरी चीज़ से कंपेयर करेंगे वो होगा सम, सम जो ऊपर वाले का सम है माइनस अभी तक का जो पाथ सम आया है, ठीक है, प्लस जो अभी करंटली मेरे करंट का डेटा चल रहा है उससे मैं इन दोनों चीज़ों से कंपेयर कर रहा।
ठीक है, कर रहा हूँ। ओके, अगर ऐसा होता है तो सिंपली कुछ नहीं, रिजल्ट में स्टोर हो जाएगा और हम यहाँ से रिटर्न कर जाएंगे। अच्छा, लेकिन ये एक रिकर्सिव फंक्शन में सॉल्व का लिख रहा हूँ, तो यहाँ पे हमें रिकर्जन दोबारा कॉल करना होगा, तो मैं सॉल्व को कॉल करूँगा दोबारा यहीं से। मैं कहूँगा कि ये कॉल करंट के लेफ्ट के लिए भी जाए, ठीक है, ताकि मेरे को डिफरेंसेस मिल सके। सम में तो सम ही रहेगा, लेकिन जो पाथ सम है वो ओरिजिनली जो भी सम था पाथ सम, उसमें प्लस कर दो करंट का डेटा। ठीक है, मेरे को थोड़ा जल्दी टाइप करना पड़ेगा क्योंकि मेरे लैपटॉप की बैटरी अगेन बंद कम हो, कम हो गई है और बहुत आ, बुरी आदत है मेरी कि मैं इसे चार्ज नहीं करता हूँ। ठीक है, मैं इसे सुधारूंगा जल्दी ही। तो पाथ सम, और यहाँ पे हम इसके राइट को कॉल कर देंगे तो ये हमारा राइट कॉल जाएगा। सिंपली इतना ही कोड था हमारा। ठीक है, यहाँ पर मैं अब उस फंक्शन को कॉल कर देता हूँ सॉल्व, तो उसमें सबसे पहले हमारा करंट जाएगा। ठीक है, दूसरा करंट का left, I am sorry not current, ठीक है, करंट का लेफ्ट जाएगा और साथ में ही हमारा सम जाएगा और साथ में पाथ सम जो इनिशियली हम जीरो भेजेंगे और हमारा रिजल्ट जाएगा। बस इतनी चीज़ें जाएंगी। ठीक है, उस केस में तो अगर मैं ध्यान से देखूं यहाँ भी वही केस बन रहे होंगे, बस यहाँ पे हम राइट भेजेंगे। ठीक है, आई होप यहाँ तक समझ में आया। मैं एक बार इसे कंपाइल एंड रन करता हूँ तो हम देखते हैं कि क्या होता है। तो ये हमारा सक्सेसफुली रन हो गया है, तो ये सबमिट भी हो गए। ठीक है, फिर किसी और क्वेश्चन में मिलेंगे। Bye bye.